कि मात मनाऊं सरस्वती गौरी पुत्र गणेश, जय बजरंगी पवन सुत शरण पड़ा ब्रजेश। आदरणीय श्रोतागण, rathore कैसेट के माध्यम से आज हम आप लोगों के समक्ष ये प्रेम की बीमारी जो सुनाने के लिए जा रहे हैं। देखेंगे आप लोग इस कहानी में कि एक प्रेमिका के पीछे प्रेमी ने, अर्थात प्रेमी के पीछे प्रेमिका ने किस तरह से अपने प्राणों की आहुति दी। और प्रेम अगर संसार में हो तो इन्हीं जैसा हो, ऐसा ही हो। मेरी तो समझ में केवल यही आया, सोचा, कुछ लिखा कि इस प्रेम की बीमारी से अब कोई बचा नहीं, एक प्रेम ही है सारी और दुनिया में कुछ नहीं। प्रेम ही है सारी और दुनिया में कुछ नहीं। इस प्रेम की बीमारी से कोई बचा नहीं, प्रेम ही है सारी और दुनिया में कुछ नहीं। प्रेम ही है सारी और दुनिया में कुछ नहीं। दिल थाम के सुनिएगा जरा, बात बड़ी है, आती है जिंदगी में कभी कैसी घड़ी है। एक प्रेम की कहानी जो आंसू की झड़ी है, एक प्रेमी की एक प्रेमिका से आंख लड़ी है, एक प्रेमी की एक प्रेमिका से आंख लड़ी है। एक लड़की नौजवान, कोई उम्र थी नहीं, देखने में खूबसूरत थी, अनपढ़ नहीं, लेकिन न थी कहानी कुछ और भी सुनो। एक लड़का ने जब देखा उसके नूर को, बस फंस गया वो हुस्न में लड़की को देख कर, जाता था उसके घर उसे जीता था देख कर। सुबह हो शाम हो दिन हो या रात ही, बस गूंजती थी बुद्धि में लड़की की बात ही। सुबह हो शाम हो दिन हो या रात ही, बस गूंजती थी बुद्धि में यही बात ही, बस गूंजती थी। इस प्रेम की बीमारी से कोई बचा नहीं, प्रेम ही है सारी और दुनिया में कुछ नहीं। दोस्तों जरा गौर से सुनिएगा आगे क्या हो रहा। देख करके उस लड़की को लड़का था जी रहा, तबीयत नहीं थी काम में सब कुछ भुलाए था, अपना भी उसे ज्ञान नहीं लड़की पे मरता था। देखती थी लड़की वो लड़का को गौर से, कहीं झांकती झरोकों से कहीं खुले तौर से। आखिर कहानी क्या कहें ब्रजेश खोल कर, बुलाया पास लड़का को लड़की ने टेर कर, बस डाल दी है कुर्सी बिठाया है पास में, कह रही है लड़की जी रही मैं तेरी आस में, कह रही है लड़की जी रही मैं तेरी। और वो लड़की उस लड़का को समझा करके बोली, तू जहां भी बुलाएगा मैं वहीं आऊंगी, छोड़ के तुम्हें ना हरगिज मैं जाऊंगी, आएगी बारात ना ससुराल जाऊंगी, जब तक जीऊंगी ठोकरें दुनिया की खाऊंगी, जब तक जीऊंगी ठोकरें दुनिया की खाऊंगी। खुश हो गया है लड़का सुन के उसकी बात को, जब तक है जिंदगी न छोड़ूं तेरे साथ को। खुश होके कह रहा है बस तू ही निगाह में, अब चाहे जितनी झंझटें आए जो राह में।
और वो लड़की बोली, मैं छोड़ू ना साथ सारी जिंदगी, इसलिए तुम आनंद के साथ रहो। मैं छोड़ूंगी ना साथ सारी ही जिंदगी, बस सौंप दी है जीवन की तुझको ही हर खुशी, बस सौंप दी है जीवन की। सतीश वायदा हो गया दोनों का जब कड़ा, तो मन में मगन भारी प्रेमी कहता हुआ चला। अरे मन में मगन भारी प्रेमी, इस प्रेम की बीमारी से कोई बचा नहीं। प्रेम ही है सारे और दुनिया में कुछ नहीं, प्रेम ही है सारे और दुनिया में कुछ नहीं। दोस्तों, लड़का और लड़की उन दोनों में इतना प्रेम बढ़ा, इतना हित बढ़ा जो सीमा को भी पार कर गया। उसके बाद बस धीरे धीरे और बढ़ी आज कहानी भी। लड़का भी तंदुरुस्त था, लड़की जवान थी। मिलते हुए जो देखा कुछ और लोग ने, घर घर में फैली चर्चा, प्रेमी छाया सोच में। मनहीन देख प्रेमी को लड़की ने बात की, दुनिया हर एक बात पे तोहमत लगाएगी। लड़की की जो बात वो हंस के निभाएगी, आएगी बारात ना ससुराल जाऊंगी, जब तक जीऊंगी ठोकरें दुनिया की खाऊंगी, जब तक जीऊंगी ठोकरें दुनिया की खाऊंगी। लड़की का यह वचन सुनने के बाद वो लड़का बड़ा खुश हुआ। और दोस्तों ऐसा ही नहीं, सुनकर के वारदात प्रेमी खुश हो गया, दुनिया की करतूतों पे कोई ध्यान ना दिया। बस यूं ही रात दिन वो मिलते थे प्रेम से, देख देख एक दूजे को जीते थे प्रेम से, दुनिया की हर एक बात को सुनते थे प्रेम से।
दुनिया की हर एक बात को सुनते थे प्रेम से, बस यूं ही रात दिन वो मिलते थे प्रेम से, बस यूं ही रात दिन वो। इधर तो कहानी इसी तरह रह गई, लड़का लड़की का प्रेम बढ़ता चला गया, लेकिन कहानी दूसरी बन के तैयार हो गई। इत बाप ने देखा है बेटी सियानी हो गई। लड़की के पिता ने जब देखा, इत बाप ने देखा है सियानी बेटी हो गई, शादी की है बात, अरे शादी की है बात जो शादी रोक दी, शुभ लग्न मुहूर्त के आते दौलत भेज दी, शुभ लग्न मुहूर्त के आते दौलत भी भेज दी। लड़की ने यह संवाद जब कानों से सुन लिया, जब लड़की ने यह सुना कि हमारे पिता ने शादी रोक दी, लड़की ने जब सुना है शादी रुक गई, अब प्रेमी से मिलने की सब रास्ता थी रुक गई, शादी नहीं है प्रेम में दीवार हो गई, प्रेमी के पास बैठ के हिलकी में रो गई, प्रेमी के पास, लड़का के पास बैठ करके गर्दन में बाह फांस के प्रेमी से कह रही, तुम सोच लो कि आज से लड़की वो मर गई, जो वायदा किया था वो अधूरा रह गया, अरमान था जो दिल का वो सब धूल हो गया, अरमान था जो दिल का वो सब धूल हो गया। साथियों, और वो लड़की कहने लगी, अब मेरी शादी रुक गई है, तुमसे मिलने में शादी एक दीवार बन गई है, इसलिए अब एक और रहम करो, जहर दो हमें, अपना नहीं पराया जान मार दो हमें, मैं दूसरा लेके जन्म साथ रहूंगी, जब तक जीऊंगी ठोकरें दुनिया की खाऊंगी, मैं अपनी हर एक बात को हंस के निभाऊंगी, छोड़ के तुम्हें ना हरगिज मैं जाऊंगी।
मैं लेके जन्म दूसरा तेरी बाह गहूंगी, जब तक रहेगी धरती साथ तेरे रहूंगी। लड़का कहने लगा, इस तरह से नहीं, अगर मैंने तुम्हें जहर दिया तो मैं तुम्हारे बगैर जिंदा नहीं रह सकता। श्रोताओं, और वो लड़का बोला, सुनकर के दर्दनाक बात होश उड़ गए, आगे को हाथ बढ़ के वो लड़की से जुड़ गए। आंखों में आंसू हो, आंखों में आंसू जारी, मुंह फेर के चला। क्या कहा मैं तुम्हें, क्या भूल जाऊंगा, क्या छोड़ के तुम्हें मैं शादी रचाऊंगा। अब तुम तो जाओ घर को, मैं बाजार जाऊंगा और जहर की गोली को लेके शीघ्र आऊंगा। तुमको खिलाऊं पीछे पहले मैं ही खाऊंगा, मरता हुआ न देखूंगा पहले ही मरूंगा, मरता हुआ न देखूंगा पहले ही मरूं। तो लड़की ने बहुत समझाया कि तुम आराम से रहना, तुम्हारी मां तुम्हारे बगैर जिंदा नहीं रह सकती, तुम्हारी शादी होगी उस लड़की के साथ में जीवन को बिताना। लेकिन उस लड़का ने कुछ नहीं सुना। आंखों में आंसू जारी है, कोई जवाब ना, तेरे बिना जहान में कोई नहीं अपना। बाजार में जाकर के जहर की गोली लाया और गोली लाने के बाद में आधा दिया जहर आधा जेब में रखा। आंखों में आंसू जारी, मोह फेर के चला, आंखों में आंसू। लड़की ने बहुत समझाया, लेकिन वो लड़का आधे जहर को लेके मुंह फेर के चला गया। लड़का चला गया घर जब रात हो गई, rathore प्रेम में ये कैसी घात हो गई। अब खा के जहर लड़की वो पलंगा पे सो गई, याद आते ही उस प्रेमी की बेहोश हो गई। और हो न पाया भोर तो लड़की वो मर गई। आवाज ये लगा के वो लड़की गुजर गई, आवाज ये लगा के वो लड़की गुजर गई। इस प्रेम की बीमारी से कोई बचा नहीं, प्रेम ही है सारे और दुनिया में कुछ नहीं।
प्रेम ही है सारे और दुनिया में कुछ नहीं। लड़की जब खत्म हो गई, लड़का ने ये संवाद जब कानों से सुन लिया, याद आते ही उस लड़की की फिर जहर खा लिया। छोटी थी बहन उसकी भेद सब ही जान गई, कह दी है बात घर में पूरी बात फैल गई। भेजा है अस्पताल उसका इलाज हो रहा, इत गंगा के किनारे दफन उसका हो रहा। लड़की जो मर गई थी गंगा के किनारे उसका दफन करने के लिए भेजा, और इधर वो लड़का अस्पताल में। लड़का हुआ जिंदा जब सुनी कहानी, तो फेर लिया जहर खा गया वो प्रेमी। दिन तीसरे में जाके वो लड़का भी मर गया। घर घर में शोक छा गया हर एक कह रहा, घर घर में शोक छा गया हर एक कह रहा। इस प्रेम की बीमारी से कोई बचा नहीं, प्रेम ही है सारे और दुनिया में कुछ नहीं। अब छोटी नहीं कहानी बन गई है बड़ी। कुछ लोग कह रहे हैं ये कैसी है घड़ी, कुछ बुजुर्ग कह रहे हैं ले चलो इसे बही, लड़की गढ़ी है साथ में गाढ़ो इसे बही। ये दोनों साथ जिए साथ साथ मर गए, लेके जनाजा पुत्र का गंगा के तट गए। ढूंढा बहुत ढूंढा बहुत लैस को वो लड़की ना मिली, कुछ दूर हट के लैस को धरती भी खोद ली, लेकिन न था मंजूर ये लड़की की लैस को, हमसे ये दूर गाढ़े उस लड़का की लैस को। देखा था थोड़ी दूर पे धरती थी वो फटी, सर आ गया था ऊपर वो लड़का को देखती। भागे हैं लोग घबरा के लड़की वो थी मरी, एक प्यार भरी चितवन से लड़का को देखती, एक प्यार भरी चितवन से लड़का को देखती। दोनों ही लैस लेके गड्ढा खोद लिया है, दोनों को साथ साथ वहां सुला दिया है। लौटे हैं घर को सबके दिल में भारी ठेस थी, मन और बुद्धि में यही बात गूंज रही थी, मन और बुद्धि में यही बात गूंज रही थी। इस प्रेम की बीमारी से कोई बचा नहीं, प्रेम ही है सारे और दुनिया में कुछ नहीं, प्रेम ही है सारे और दुनिया में कुछ नहीं। इस प्रेम की बीमारी से कोई बचा नहीं। एक प्रेम ही है सारे और दुनिया में कुछ नहीं, प्रेम ही है सारे और दुनिया में कुछ नहीं, प्रेम ही है सारे और दुनिया में कुछ नहीं, प्रेम ही है सारे और दुनिया में कुछ नहीं। हाँ दोस्तों, उस लड़की ने प्रेम के बंधन में पड़ने के बाद में जो अपने प्राणों की आहुति दे दी, इसी के ऊपर मैंने कुछ सोचा और देखा कि नारी नारी सब कहें पर नारी समझ न पाए, नारी के ही नर नारी नारी को बुरो बताएं, कि सब कोई बुरी बतावे नारी, नारी इतनी भोरी भारी जाके दुनिया बैर परी, नारी इतनी भोरी भारी जाके दुनिया बैर परी। दुनिया बैर परी जाके दुनिया बैर परी, नारी इतनी भोरी भारी जाके दुनिया बैर परी, नारी इतनी भोरी भारी। समझदारी की केवल बात यह है कि संसार की जितनी सृष्टि है केवल नारी पर निर्भर है। देखा जाए तो कछु बातन में, देखा जाए तो कछु बातन में नारी नर से भी ऊपर है। नारी कई ध्रुव प्रहलाद जन्मे, नारी कई तपधारी, ए नारी के ध्रुव प्रहलाद जन्मे, नारी के तपधारी, और नारी के भय राम कृष्ण धरती पर अवतारी। तारी जिनने दुनिया सारी, जाके दुनिया बैर परी। नारी इतनी भोरी भारी, जाके दुनिया बैर परी। कारण केवल एक है कि स्त्री की बुराई जो हर इंसान करता है, उसमें बात केवल ये है, सौ नारन में दो चार बुरी जे सबकी नाव डुबावे। सौ नारन में दो चार बुरी जे सबकी नाव डुबावे। भलन के ऊपर बेई औरतें सब पे कालोच फिरावे, ताको समझ न पाए अनारी, जाके दुनिया बैर परी। नारी इतनी भोरी भारी, जाके दुनिया बैर परी। प्रश्न यहां पर एक ये उठता है कि इंसान ने स्त्री को क्या दिया और स्त्री ने इंसान को क्या दिया। नारी ने सब इंसानन को देके जन्म बनायो, नारी ने सब इंसानन को देके जन्म बनायो। बाई नारी की बेइज्जती करन को इंसान नहीं सकुचायो, जाको बन बैठो है नारी, जाके दुनिया बैर परी। नारी इतनी भोरी भारी, जाके दुनिया बैर परी। नारी, एक नारी तो वो है जो गृहिणी घर में रहती है, और एक नारी इंसान के शरीर के अंदर होती है। नारी नारी सम कोई कहें पर समझे नाए अनारी।
ए नारी नारी सब कोई कहे पर समझत नाय अनारी। हाथ की नारी बंद होए तो हो जाए तेरी ख्वारी, तास जाकी कर रखवारी, जाके दुनिया बैर परी। नारी इतनी भोरी भारी, जाके दुनिया बैर परी। तुलसीदास ने रामायण में लिख डारी चौपाई। तुलसीदास ने रामायण में लिखी एक चौपाई। जिस घर में होए देवी पूजा और लक्ष्मी पहुंचे आई, तासे जाको बन हितकारी, जाके दुनिया बैर परी। नारी इतनी भोरी भारी, जाके दुनिया बैर परी। लास्ट बात, नारी बिना नर सूनो है, नर बिन सूनी नारी। ए नारी बिना नर सूनो है, नर बिन सूनी नारी। नारी बिन घर मरघट लागे और नारी बिन न सुखारी। ब्रजेश फिर क्यों बने अनारी, जाके दुनिया बैर परी। ब्रजेश फिर क्यों बने अनारी, जाके दुनिया बैर परी। दुनिया बैर परी कि जाके दुनिया बैर परी है। नारी इतनी भोरी भारी, जाके दुनिया बैर परी। नारी इतनी भोरी भारी, जाके दुनिया बैर परी। नारी इतनी भोरी भारी, जाके दुनिया बैर परी। हाँ दोस्तों, घर की गृहिणी जो सुशील होती है वो घर सारे खानदान की बात को मान के चलती है। इसीलिए हर इंसान से मेरा ये कहना है कि नित नेम करो पत्नी व्रत का, यदि घर बैकुंठ बनाना है।
नित नेम करो पत्नी व्रत का, यदि घर बैकुंठ बनाना है। जो कलह रखे निज पत्नी से उसका घर नरक समाना है। अपनी पत्नी के सिवा गैर नारी माता बहना जानो। अपनी नारी के सिवा गैर नारी माता बहना जानो। सपने में भी पर नारी से स्नेह लगाना ना जानो। उसमें कारण एक दूसरा है, पर नारी होती ना सकी जड़, ये ख्याल हृदय में लाना है। जो कलह रखे निज पत्नी से उसका घर नरक समाना है। पत्नी व्रत की ना रामचंद्र सीता हित कष्ट उठाए थे। पत्नी व्रत की ना रामचंद्र सीता हित कष्ट उठाए थे। बध रावण ढाई गढ़ लंका निश्चर कुल सहित मिटाए थे।
सानंद सिया को अपनाया, यश फैला सकल जहाना है। जो कलह रखे निज पत्नी से, उसका घर नरक समाना है। ये तो पत्नी व्रत वाली बात रही, लेकिन पत्नी व्रत भी बात अलग। उससे पहले पत्नी व्रत समझो अलग, उसे निज अंग समझ के अपनाओ। पत्नी व्रत समझो अलग, उसे निज अंग समझ कर अपनाओ। देखन को है दो अंग हृदय मन एक राखो जो सुख चाहो। सम्मान जहां है नारी का, सम्मान जहां है नारी का, उसका घर स्वर्ग समाना है। जो कलह रखे निज पत्नी से, उसका घर नरक समाना है। पत्नी को पैर की जूती मत समझो, मत उसको ठुकराओ। पत्नी को पैर की जूती मत समझो, मत उसको ठुकराओ। नारी से नर की सृष्टि हो सुत हरिश्चंद्र ध्रुव से पाओ।
ब्रजेश निंदा नारी की समझो घर भूत बसाना है। ब्रजेश निंदा नारी की समझो घर भूत बसाना है। जो कलह रखे निज पत्नी से उसका घर नरक समाना है। नित नेम करो पत्नी व्रत का यदि घर वैकुंठ बनाना है। जो कलह रखे निज पत्नी से उसका घर नरक समाना है।
Rathore cassette की महान प्रस्तुति दहेज और गरीबी। गायक श्री ब्रजेश शास्त्री।
हाँ दोस्तों, ये तो थी बातें सुशील औरतों की। अब आ जाइए देखते हैं कि एक बेवफा औरत ने किस तरह से अपने प्रेमी को धोखा दिया और किस तरह से उस प्रेम को उसने अजमाया। इसी के ऊपर मैंने कुछ सोचा और देखा कि ब्रजेश देश की बातें कहां तक बतलावें, ऐसे हैं केस जिनको कहने में भी शर्मावे। देख देख हालत फिर रुका ना हमसे जाबे, बुरे कर्म करने को ना कोई पर सकुचाबे। आजकल के अंधे पुरुष आंखों से दिखाता नहीं, इश्क है सवार सर पे और कुछ भाता नहीं। रूठ जाए माता पिता उन्हें कोई मनाता नहीं, प्रेम का जो रूठे गम में खाना तक खाता नहीं।
क्या कहें ब्रजेश कुछ कहने में आता नहीं, क्या कहें यार कुछ कहने में आता नहीं, बिना कहे भ्रात अब तो हमसे रुका जाता नहीं, बिना कहे यार अब तो हमसे रुका जाता नहीं। आ, दोस्तों, एक लड़का जो बड़ा ही सुंदर था, माता पिता का अकेला लड़का, और पढ़ाने के बाद में जब उस बच्चे की शादी की, और शादी करने के बाद जब लड़का की पत्नी आंगन में आई, उसके बाद कि मरे पिता और मात न कोई दिखाते अब धीर धरैया, और मंझधार में डूब रे रही बेटा की नैया। मरे पिता और मातन कोई दिखा तू है धीर धरैया रे धीर धरैया, और मंझधार में उछलती बूढ़ती है बेटा की नैया। माता पिता जिस वक्त दोनों खत्म हो गए, लड़का और लड़का की पत्नी, ये दो जब उस आंगन के अंदर रह गए, उसके बाद फिर कहानी क्या बनी? प्रभु की गति कुछ और समय बीत गया, दुल्हन के गर्भ से एक बेटा ने जन्म लिया। लड़का की पत्नी के गर्भ से जब एक लड़का पैदा हुआ, लेकिन बेटा को देखे जन्म बेहोश भई महतारी, दुखी भय डॉक्टर ना मिल रही बाकी नारी। लड़का मन में दुखी और दौलत लगा दी सारी, फिर भी ईश्वर की गति ना बची वो बेचारी, फिर भी ईश्वर की गति।
जब पत्नी खत्म हो गई, मन में बड़ा ही उदास हुआ, सोचने लगा ये क्या हुआ, दुल्हन तो खत्म हुई, बच्चे को गोदी लीना, बड़े ही चाव से उस बच्चे का पालन कीना। मन में है दुखी प्रभु कैसा दुख तूने दीना। पांच वर्ष का हुआ बेटा ना विवाह दूजा कीना, पांच वर्ष का हुआ बेटा ना विवाह दूजा कीना। शादी जब दूसरी नहीं की और उस लड़के को पाल के जब बड़ा कर लिया, बताया कि पांच साल का जब लड़का हुआ तो एक दिन उस बच्चे को छोड़ करके अपनी ससुराल को गया। दुल्हन तो खत्म हुई, टूटी ना रिश्तेदारी, मोहल्ला के रिश्ता में एक लगती थी उसकी सारी, मोहल्ला के रिश्ता में, मोहल्ला के नाते में एक लगती थी उसकी सारी। अत सुंदर रूप उसका ना विवाह हुआ कुआरी, मृग जैसे नैना जाके चंद्र बदन उजियारी, मृग जैसे नैना जाके। फिर क्या हुआ, एक दिन सारी ने जीजा को जी भर देखा, जीजा ने भी सारी को जरा मुड़ कर देखा। मजाक ही मजाक में दोनों की हुई बात, ब्रजेश दोनों बैठ गए वह पलंगा पर एक साथ। आगे क्या कहें भ्रात कुछ कहने भी आवे लाज, ना वो बात हुई जो चाहते थे बेलिहाज, ना वो बात हुई जो चाहते थे बेलिहाज, ना वो बात हुई जो। कुछ दिन बने रहे उनकी सारी से जब हार्दिक प्रेम उनका इतना बढ़ गया कि खाना पीना भी हराम हो गया प्रेमचंद। उसके बाद विचार ही बदल गए।
कुछ दिन बने रहे जब थी उनकी रिश्तेदारी, जी जाए अपने घर तो मन मलिन भाई सारी। क्योंकि नैनन की गासी बुरी जाति कले जो चीरे हो रे रामा। नैनन की गासी बुरी जाए कले जो चीरे हो रे रामा। खान पान भावे नहीं दुर्बल होत शरीर हो रे रामा। आंगन में जब चले आए, लेकिन किसी तरीका से उस आंगन में चित्त नहीं लगता, जब मन नहीं लगा उस बच्चे की भी कोई याद नहीं की। पांच वर्ष का बेटा उसकी बिल्कुल ना याद करे, सारी की याद में ये समय को बर्बाद करे, सारी की याद में हर समय को बर्बाद करे। आ, सारी की याद में इधर जब वो ज्यादा व्याकुल हुए, ज्यादा परेशान हुए, लेकिन मेरा तो केवल एक ही कहना है, बुद्धि में जब बात आई कि बदचलन औरत वो कभी किसी की नहीं होती, सोचा और देखा कि दीवाना आदमी को बनाती है नारियां, बदचलन औरत कि दीवाना आदमी को और बनाती है नारियां, खुद झूमती हैं पीछे घुमाती हैं नारियां, खुद झूमती हैं पीछे घुमाती हैं नारियां। ब्रजेश क्या कहें अब बातों को खोल कर, पर रुका नहीं जाता है हालत को देख कर। नारी जो बदचलन है उसकी बात कह रहे, अपना समझ के आपको उपदेश दे रहे। बदचलन औरत चरित्रहीन, दिन भर वो करे सिंगार मो शीशा में देखती, फैशन बना के गांव की गलियों में घूमती, फैशन बना के गांव की गलियों में घूमती।
और यहां तक देखा अवधेश, दिन भर में बदल देती हैं दस दस बे साड़ियां, खुद झूमती हैं पीछे घुमा देती नारियां। दीवाना आदमी को बनाती हैं नारियां, हंसती और हंसाती रुलाती हैं नारियां। आ, बस यही कहानी जिस समय उनकी बन गई तो समय बहुत कम बीत पाया। उसके बाद कि परो ना चैन ससुराल फिर पहुंच गयो, चोरी चोरा सारी को पास में बुलाए लियो, दिल की जो बीती बातें सारी को सुनाए रहे हो, मत पूछो तेरे बिना कैसे अब तक जिंदा रहे हो, ना पूछो तेरे बिना। और बोला, चाहता हूं मैं कि तुम मेरे संग शादी करो, चाहता हूं मैं कि तुम मेरे संग शादी करो, रात दिन रहो संग मेरी शहजादी बनो, रात दिन रहो संग मेरी शहजादी बनो। जब ये कहा लड़का ने कि तुम हमारे साथ विवाह कर लो जिससे हमारा तुम्हारा प्रेम अमर हो जाए, तो वो लड़की कहने लगी कि प्रेम के बीच में तुम्हारा लड़का जो पहली पत्नी का है वो दीवार बना खड़ा है। अगर तुम हमसे प्रेम करना ही चाहते हो या विवाह करना चाहते हो तो एक काम करना होगा। बोली बेहा इसके पीछे बिल्कुल ना फिक्र करो, चाहते हो हमें तो उस पुत्र को तुम खत्म करो, चाहते हो हमें तो उस पुत्र को तुम खत्म करो। इतनी सुन के फौरन चल भाई अत्याचारी, पापा पापा कह के ढिंग आओ तुरंत अवतारी। बारो छोड़ जाकी मर गई थी वो महतारी, आगे अब भयो कहा ध्यान से सुनो सरदारी, आगे अब भयो कहा।
गोद लेके बेटा को साइकिल पे बिठा ले लो, हम तुम बाजार चले बातन में बहकाए लयो, और कछ मिलो नाए खुरपा जने हाथ लयो, इश्क में है अंधो कुत्ता ले बेटा को भाग दयो। दोस्तों, जिस वक्त उस लड़के को साइकिल पर बिठाल करके बाजार का बहाना दे करके ले गया, रास्ता में पहुंच के बेटा को गिराए लयो, पक्की सी नाली पाई सरबा पे रख लयो, चीख परो बेटा और बुरी तरह चिल्लायो, लेकिन बा हत्यारे को रहम ना बिल्कुल आयो, लेकिन बा हत्यारे को हाथ लेके खुरपी बेटा को सर काट दयो, फड़क फड़क बेटा मरो अपनो जाने प्राण दयो, खोद जमीन उस लेस को दबाए दयो, कलेजो निकाल के सारी के ढिंग भाग दयो। लड़की के नजदीक पहुंचा और कहने लगा, तेरे पीछे ओ प्यारी मैंने बेटा को मार दयो, चलो हमारे संग अब काहे को विलंब कियो। देखी दशा सारी ने दिल में गई घबराई, कही थी मजाक में तूने सांची मानी अन्यायी, कही थी मजाक में तूने। और वो लड़की बोली, कैसे मरा होगा बेटा, कितना चिल्लाया होगा, बारो छोड़े मरी मात, कैसे तूने पाला होगा, बारो छोड़े मरी मात। उसको पालने के लिए तूने दुख उठाया होगा, हुआ ना उसका तो फिर मेरा तू क्या होगा, हुआ ना उसका तो फिर मेरा तू क्या होगा, हुआ ना उसका तो फिर मेरा तू क्या होगा। फिर क्या हुआ, वही हुआ जो होने वाला, सुन के रूखे शब्द तो करनी पे वो पछताने लगा। आई पुलिस तुरंत उसे गिरफ्तार किया, पकड़ के तुरंत उसे जेल बीच डाल दिया।
क्या बिगड़ा उस लड़की का दिल से तो सोचो भाई, कर विश्वास नारी पे ब्रजेश क्यों रे बोराई, कर विश्वास नारी पे। कि पर नारी विष की कटारी बिन तेगा घायल कर जावे, पर नारी विष की कटार बिन तेगा घायल कर जावे। आजकल के नौजवान को पर नारी अति प्यारी, आजकल के नौजवान को पर नारी अति प्यारी, लेकिन बुद्धि से ना कोई सोचे, जहर की बुझी कटारी के नागिन सी डस जावे, पर नारी विष की कटारी बिन तेगा घायल कर जावे, पर नारी विष की कटार। हाय पर नारी बीमारी ऐसी जाका ऊ लग जावे, ए पर नारी बीमारी ऐसी जाका ऊ लग जावे। रात दिना सोबत और जागत दिल में चैन नहीं आवे, परे परे तरसावे, पर नारी विष की कटार बिन तेगा घायल कर जावे, पर नारी। लेकिन दोस्तों मात्र बात यह है कि बदचलन औरत जो होती है, अरे चंचल नारी भई किसी की न नाय जीवन में होबे, चंचल नारी न भई किसी की नजर में बादर फारे, मस्त रहे फैशन अपनी में बकाऊ को घास नहीं डारे, के नागिन सी लहरावे, पर नारी विष की कटारी बिन तेगा घायल कर जावे।
चंचल स्त्री ये कभी किसी की नहीं होती, लेकिन मैंने तो केवल एक ही बात सोची, बाद में आफत आवेगी जो सगे पति की नाय भई क्या तेरी होवेगी। प्यार जो तुमसे करती है और तुमसे पहले और से कर अब तुम पे मरती है। छोड़ वो तुमको जावेगी और तुमसे बढ़िया मिले तुरंत बाको अपनावेगी। छोड़ वो तुमको जावेगी, तुमसे बढ़िया मिले तुरंत बाको अपनावेगी। बचो तुम ऐसी नारी से, हाँ बचो तुम ऐसी नारी से। ब्रजेश मिटे न कलेश प्रेम करके पर नारी से।
Rathore कैसेट की महान प्रस्तुति मां का दिल, गायक श्री ब्रजेश शास्त्री।
दोस्तों, बदचलन स्त्री कभी जिंदगी में किसी की नहीं हुई। भला संसार में किसी को आश्वासन देने के बाद उसके साथ कैसे निभाए? बुद्धि में केवल एक ही बात आती है कि बुरी है बदचलन नारी ज और घरन को बिगारे। बुरी हाँ बदचलन नारी और घरन को बिगारे। अपना ही घर नहीं बल्कि पड़ोस के भी घर ले जाती। बदचलन नारी महादुखदाई और पेशन काऊ की जावे, संग बिहाए पति की न मान हाय, दस की बीस सुनावे, सदा करे इज्जत ख्वार, ख्वार सदा करे इज्जत ख्वार, और घरन को बिगारे, बुरी है बदचलन नारी। चैन न आवे बिना बोले, बोलन की लगी बीमारी, बातें सुन के बेमतलब की है नारी देती गारी, तो उन दिल करे विचार, हाँ तो उन दिल करे विचार, और घरन को बिगारे, बुरी है बदचलन नारी। ब्रजेश ने लम का दिल देखा, अरे मिला अनोखा प्यार, बदचल नारी है को जीवन है संसार में बेकार, बदचलन नारी को दुनिया में जीवन है बेकार, कहा होए गोरे करतार, और घरन को बिगारे, बुरी है बदचलन नारी, और घरन को बिगारे। जा घर बा घर फिरे रात दिन, रोज करे तकरार, जा घर बा घर फिरे रात दिन, रोज करे तकरार, झूठी साची कह करके अरे रोज कराबे रार, बात मेरी जुलम गुजार, और घरन को बिगारे, बुरी है बदचलन नारी, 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 और घरन को बिगारे।
ओ माँ, ओ माँ, तू कहाँ गई मेरी माँ। बचपन मेरा रोता है, भगवान भी सोता है। ओ माँ,
ओ माँ तू कहाँ गई मेरी माँ, बचपन मेरा रोता ही भगवान भी सुनता ही। हर माँ बेटे संग इश्क करे री माँ, और हासी हो जाएगी और जोड़ू तेरे हाथ मात मोई फांसी हो जाएगी। माँ।
नहीं रूप, ऐसा कुछ नहीं होगा रूप, आज मेरे पास आ।
नहीं मौसी।